Good morning kids, I am Heena Sharma from JOGS Academy. आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं जो सब्जेक्ट हिंदी है उसी का CHAPTER वन हम लोग आधे आगे पहले पढ़ चुके हैं, ध्वज कभी झुके नहीं। तो इनके जो तीन पैराग्राफ है वो हम लोग पढ़ चुके हैं। आज मैं उनके आगे के तीन पैराग्राफ आपको पढ़ाने वाली हूँ। सो, देखो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं जल्दी से थोड़ा सा रिवीजन करवा दूंगी कि हम लोगों ने पहले क्या पढ़ा है, ठीक है। तो आप आपकी बुक का पेज नंबर फाइव ओपन कर लीजिए और मेरे साथ में पढ़ते जाइए। देखो, वीर तुम बड़े चलो, धीर तुम बड़े चलो। It means वीर वीर जवान और धैर्यवान तुम दोनों ही आगे बढ़े चलो। हाथ में ध्वजा रहे, हाथ में झंडा रहे, बाल दल सजा रहे। हाथ में ध्वजा रहे, बाल दल सजा रहे। It means हाथ में झंडा रहे और जो छोटे बच्चों का दल है वो कैसा होना चाहिए, सजा रहे। ध्वज कभी झुके नहीं, झंडा को कभी झुकने मत देना, दल कभी रुके नहीं और जो उनका दल है उनको भी कभी रुकने मत देना। वीर तुम बड़े चलो, धीर तुम बड़े चलो, हे वीर जवानों और धैर्यवानों तुम बड़े चलो। अब स्टार्ट करते हैं कि आज हम लोग क्या पढ़ते हैं। सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो। It means अगर तुम्हारे सामने कभी भी पहाड़ हो और सिंह की भले ही दहाड़ हो, यानी कि शेर तुम्हारे सामने चिल्ला रहा हो, तुम निडर डटे रहो, तुम निडर हटो नहीं, तुम वहाँ पर बिना डरे वहाँ से हटना नहीं है, तुम निडर डटो वहीं, वहीं पर खड़े रहना है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर तुम्हारे सामने कोई भी कितनी भी बड़ी परेशानी है तो वहाँ पर तुम हटना नहीं है, तुम्हें बिना डरे वहाँ पे खड़े रहना है और उसका सॉल्यूशन निकालना है। सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो। सामने भले ही कितना भी बड़ा पहाड़ हो और शेर की भले ही आवाज़ हो, लेकिन तुम निडर हटो नहीं, वहाँ से तुम बिना डरे हटना नहीं है, तुम निडर डटो वहीं, वहीं पर खड़े रहना है। वीर तुम बड़े चलो, धीर तुम बड़े चलो, हे वीर जवानों और धैर्यवानों तुम आगे बढ़े चलो। मेघ गरजते रहें, मेघ गरजते रहें, मेघ बरसते रहें, भले ही बादल कितने भी गरजते रहें, आवाज़ें करते रहें, बारिश आती रहे, भले ही कितनी भी बिजलियाँ कड़क उठे, बिजलियाँ तड़क उठे, भले ही बिजली कड़क उठे, तड़क उठे, टूट जाए, लेकिन वीर तुम बड़े चलो, धीर तुम बड़े चलो, तुम्हें आगे बढ़ना है। यानी कि किसी भी मुसीबत में चाहे कितनी बड़ी से बड़ी परेशानी आए, अगर तुमने अपना लक्ष्य ठान लिया है तो तुम्हें आगे बढ़ना चाहिए। भले ही मेघ गरजते रहें, मेघ बरसते रहें, बिजलियाँ कड़क उठें, बिजलियाँ तड़क उठें, लेकिन तुम्हें आगे बढ़ना है। एक बार वापस से देख लेते हैं।
सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो। भले ही सामने कितना भी बड़ा पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो, तुम निडर हटो नहीं, तुम वहाँ से हटना नहीं, तुम निडर डटो वहीं वहीं पर खड़े रहो। वीर तुम बड़े चलो, धीर तुम बड़े चलो। हे वीर जवानों और धीर धैर्यवानों, तुम वहाँ बड़े चलो। मेघ गरजते रहे, मेघ बरसते रहे, मेघ गरजते रहे, मेघ बरसते रहे। बिजलियाँ कड़क उठे, भले ही बिजलियाँ कड़क जाएं, बिजलियाँ तड़क उठे, टूट जाएं, लेकिन तुम आगे बढ़ते रहो, निडर तुम वहीं पर खड़े रहो। इट मीन्स आपको मुसीबतों से डरना नहीं है और आगे बढ़ते जाना है। सो, आज हम लोग इतना ही पढ़ेंगे, इसके आगे का हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। आप लोग प्रैक्टिस कीजिए और इसके हिंदी भावार्थ को समझने की कोशिश कीजिए। सो प्रैक्टिस कीजिए। Thank you.